Hello friends, Chatpati rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान है। आज हम बनाने जा रहे हैं सेब की बर्फ़ी। ये बिना मावा, बिना चाशनी और बिना मिल्क पाउडर के बनने वाली हमारी मिठाई है। व्रत में भी बना सकते हैं और त्यौहार पे भी बना सकते हैं। ये इतनी जल्दी बन के तैयार होती है कि जब भी आपका मीठा खाने का मन हो तो इसे फटाफट से हम बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
तो सेब की बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक फ्राई पैन रखा है और उसमें एक कप मूंगफली इस तरह से मैंने डाल दी है। तो हम इसको तीन से चार मिनट तक अच्छे से इस तरह से रोस्ट कर लेंगे और अब इसको हम नीचे उतार लेंगे। तो एक प्लेट में हम इसको रख लेंगे और थोड़ा सा इसको हल्का गर्म ही हम इसको, इसके छिलके जो है उतारेंगे। तो या तो आप इसको हाथ से उतार लीजिए या फिर एक कपड़ा लीजिए और उसके बीच में इस तरह से इसको फैला लेंगे और कपड़े को चारों तरफ से इस तरह से बंद करते हुए हल्का सा इसको इस तरह से हिलाते हुए इनके छिलके हम अलग कर लेंगे। तो तीन से चार बार इस तरह करेंगे तो आपके जो मूंगफली के छिलके हैं वो अच्छे से अलग हो जाएंगे। तो देखिए अब हम इन छिलकों को मूंगफली से बिल्कुल अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कप मूंगफली ली है और इसको मैं मिक्सी जार में डाल के अच्छे से इसको हल्का सा दरदरा पीस लूँगी। तो ये देखिए ये हमारा मूंगफली का जो पाउडर है वो तैयार हो चुका है। और अब हम थोड़े से बादाम लेंगे और इनको इस तरह से हम इनको पीस में काट लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो सेब लिए हैं और उनको हम अच्छे से छील लेंगे। यहाँ पे हमें एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब हम बर्फ़ी बनाना शुरू करें तभी हमें सेब को छीलना चाहिए। तो इस तरह से हम अच्छे से पील कर लेंगे, नहीं तो जो हमारा सेब है वो काला पड़ जाता है। तो बस इस तरह से हम इसको दोनों सेब को अच्छे से छील लेंगे। तो देखिए हमारे दोनों सेब अच्छे से छिल चुके हैं। अब बारी है इनको ग्रेट करने की। तो मैं इसको मोटे वाली तरफ से अच्छे से इसको ग्रेट करूँगी। तो इस तरह से हम दोनों ही सेब को इस तरह से कस लेंगे। तो देखिए चारों तरफ से हम इसको इस तरह से ही कसते चले जाएंगे और जो ये बीच का गुठली वाला भाग है इसको हम निकाल देंगे। ये बहुत ही जल्दी से बन जाने वाली हमारी मिठाई है और बहुत ही टेस्टी है। तो देखिए ये हमारा बच गया है और इसको हम रख देंगे और इस तरह से हम दूसरा वाला भी कर लेंगे। तो हमारा ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे और उस पर मैं एक बड़ा चम्मच घी डाल रही हूँ। घी आप कोई भी ले लीजिए, मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है। उसको अच्छे से हम मेल्ट करेंगे और अब हमने जो सेब को ग्रेट किया था उस पल्प को हम इसमें डाल देंगे और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे।
यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम कर लिया है और अब इसके बाद हम पूरा टाइम इसको मीडियम से लो ही रखेंगे। तो इसको हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा टाइट ना हो जाए, जो इसका ये जूस है वो कम ना हो जाए। तो ये देखिए ये टाइट हो चुका है। मेरे को छः से सात मिनट लगी है इसको कंटिन्यू इस तरह से चलाते हुए। तो बस अब इसमें मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा ये जूसी होने लग गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इसको दो से तीन मिनट तक हम इसको और चलाएंगे। तो ये देखिए हमारी जो चीनी है वो पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी है और इसका कलर भी हमारा चेंज हो गया है।
हम इसको अच्छी तरह से इस तरह से चलाते रहेंगे तीन से चार मिनट तक। तो गैस की फ्लेम हम मैंने यहाँ पर मीडियम ही रखी है और इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप जो हमने मूंगफली का पाउडर बनाया था, मैं इसमें वो डाल रही हूँ और इसको अच्छे से हम मिक्स करते रहेंगे। तो ये अच्छे से देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। साइड से भी हम स्क्रैच करते हुए इसको मिक्स करेंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ Coconut powder, जो डेसिकेटेड Coconut powder है और ये मार्केट में आपको हर शॉप पे आराम से ईज़िली अवेलेबल है। तो आप चाहें तो इसको घर पे भी बना सकते हैं, जो ताज़ा नारियल आता है, नहीं तो मार्केट से ला सकते हैं। तो देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक कि जो ये हमारा मिक्सचर है वो टाइट ना हो जाए। तो ये धीरे धीरे टाइट होता रहेगा, मगर आपको गैस की फ्लेम को हाई नहीं करना है। तो ये अच्छे से हम मिक्स करते रहेंगे, ये हमारी कढ़ाई छोड़ने लग जाएगा जब तक। तो ये देखिए थोड़ा सा ये टाइट हो गया है और अब हम इसको दो से तीन मिनट तक और चलाएंगे। दो से तीन मिनट चलाते हुए हो गया है और अब मैं इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर डाल रही हूँ और ये जो हमने बादाम काटे थे वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। आप इसमें और भी कोई ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं तो आप उसमें वो भी डाल सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, सिर्फ दो से तीन मिनट और हम इसको चलाएंगे। ये देखिए हमारी ये कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ने लग गया है और इसका जो ये फॉर्म है वो भी टाइट हो गया है। आप इसको हाथ से भी चेक करके देखिए कि ये थोड़ा सा ये जमने की कंडीशन में आ चुका है, चिपचिप हो जाता है जब ये। तो अब हम यहाँ पे इसको गैस को बंद कर देंगे और इसको नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ पे हम एक केक टिन लेंगे। आपके पास थाली हो, ट्रे हो, जो भी आपके पास, उसमें हल्का सा घी को ग्रीस कीजिए। इस तरह से घी लगा लीजिए सारे बर्तन पे, ताकि जो हम barfi जमाएं फिर वो जब हम उसको निकालें तो वो ईज़िली से निकल जाए। तो बस अब हम इस वाले मिक्सचर को इसमें डाल देंगे।
तो ये प्रोसीजर हमें जल्दी से करना होता है, नहीं तो हमारी जो बर्फ़ी है वो टाइट होना शुरू हो जाती है। तो हमने ये सारा इसमें मिक्सचर डाल दिया है और इसको हम एक स्पैचुला को हटा देंगे और इसे हल्का हल्का इस तरह से प्रेस करते हुए एक टेक्सचर देंगे। आपको पतली जमानी है या मोटी जमानी है, उस हिसाब से आप इसमें फैला लीजिए। और ऊपर से ही मैंने यहाँ पे बादाम को डाल दिया है।
आप चाहें तो कोई और भी इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बादाम से अच्छी तरह इसको गार्निश कर लिया है और इस तरह से हम स्पैचुला से हल्का हल्का इसको प्रेस कर देंगे ताकि वो इसको अच्छे से इसमें चिपक जाएँ। तो बस अब हम इसको एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो एक घंटा हो चुका है और अब बारी है इस अपनी बर्फ़ियों को कटिंग करने की। तो आप इसको कोई भी शेप दे दीजिए, मैं नॉर्मल सिंपल स्क्वायर पीस में इसको काट रही हूँ। तो देखिए इस तरह से हमारे बड़े आराम से कट जाती है, बहुत ही बढ़िया हमारी बर्फ़ी तैयार हो जाती है बहुत ही कम समय में। तो बस इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे। मैं आपको ये निकाल के दिखाती हूँ। देखिए कितनी बढ़िया हमारी हुई है और मैं तोड़ के दिखाती हूँ। ये बहुत ही बढ़िया हमारी जो सेब की बर्फ़ी है तैयार हो चुकी है। देखिए तो अब हम इसको सर्विंग बाउल में रख लेंगे। तो सर्विंग ट्रे लेंगे और इसमें हम अपनी सारी बर्फ़ियाँ रख लेंगे। ये आप काफ़ी टाइम तक इसको स्टोर कर सकते हैं। तो अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।